Hey guys, tower of God की इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा कि कैसे ट्रेन जब वुडन स्टेशन आग पर आई थी तो उसके बाद कितने सारे कांड हुए थे, और वहीं पेड्रो द कंडक्टर को भी हम फर्स्ट टाइम देखते हैं जिसने हाकिन और bam की फाइट के बीच में इंटरवीन किया था और उन दोनों को एक नया चैलेंज दिया था जिसमें उन दोनों को फाइट करना पड़ेगा स्लेयर नॉमिनी की पोजीशन के लिए। वहीं दूसरी तरफ उसने bam के दोस्तों को भी कैप्चर कर रखा है और हाकिन को भी मजबूर कर दिया है इस फाइट को करने के लिए। अब स्टोरी में आगे चैप्टर की शुरुआत में हम देखते हैं कि हेल ट्रेन अब वुडन स्टेशन आग से निकल रही है, जहाँ पे उसके असिस्टेंट ने उसके कंडक्टर को बता दिया है कि उनके जितने भी रिपेयर्स थे वो खत्म हो चुके हैं और वो अब यहाँ से चलने के लिए रेडी है। वहीं पेड्रो द डेथ आई को भी हम देख पाते हैं जो कहता है कि यहाँ पे भी सारी चीजें सेटल हो चुकी है और हमने एक महीने का टाइम दे दिया है जहाँ पे स्टेज सेट होगा दोनों की फाइट के लिए। और इसी के साथ ही वो बाकी सारे पैसेंजर्स को टेलीपोर्ट कर देता है उनकी अपनी अपनी जगह पर। और जहाँ एक तरफ हेल ट्रेन अब दूसरे स्टेशन के लिए बढ़ चुकी है, हम देख पाते हैं वैंगनन और यॉन को जो कि हाकिन के उस दूसरे सोल के साथ थे जो उसको फॉलो कर रहे थे काफी टाइम से, और इन्होंने भी इस चीज को नोटिस कर लिया था कि ट्रेन अब वापस आगे की तरफ जा रही है। लेकिन हाकिन का ये सोल इस चीज पे ज्यादा ध्यान नहीं देता, बल्कि उन्हें कहता है कि मुझे बहुत ही ज्यादा भूख लग रही है। हम उसके पेट से आती हुई आवाज को भी सुन पाते हैं। वहीं वैंगनान इस चीज को सुनकर थोड़ा ज्यादा डर जाता है कि ये खाने के लिए मांग रहा है, जबकि वो जानता है कि हाकिन ह्यूमंस की सोल को खाता है और उसके मन में डर होता है क्या ये भी वैसे ही ह्यूमंस की सोल को खाएगा। लेकिन जब ये व्हाइट हेयर किड उनसे कुछ स्नैक्स मांगने के लिए कहता है, ये सुनकर ये दोनों का भी शॉक हो जाते हैं कि ये स्नैक्स क्यों खाना चाहता है, जबकि हाकिन तो ह्यूमन सोल खाता है। और ये अपने बनाना चिप्स का पैकेट इसकी तरफ आगे बढ़ा देते हैं। इसे देखकर ये बहुत ज्यादा इंप्रेस होता है और कहता है कि तुम्हारा टेस्ट बहुत ही अच्छा है। लेकिन यह थोड़ा सा चिढ़ के कहती है कि मेरे लिए नहीं बल्कि मिस्टर क्रोकोडाइल के लिए था, जहाँ पे वो रैक की बात कर रही थी जो कि एक नंबर का भुक्कड़ है। वहीं विंसेंट काफी टाइम बाद कुछ खाता है और उसे ये चिप्स काफी ज्यादा पसंद आते हैं और उसे खाते हुए आगे बढ़ जाता है। वैंगनन और यॉन ये देखकर काफी ज्यादा कंफ्यूज थे कि क्या ये सच में दूसरा हाकिन है, क्योंकि इनकी पर्सनैलिटीज काफी ज्यादा डिफरेंट है एक दूसरे से। जहाँ एक तरफ हाकिन बहुत ही ज्यादा वायलेंट एक असुर की तरह है, वहीं दूसरी तरफ ये एक छोटा सा मासूम बच्चा लगता है। और वैंगनन अपने तेज दिमाग को यूज करते हुए ये भी सोच रहा होता है कि क्या होगा जब ये दोनों आपस में मिलेंगे, या एक बनकर और भी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। जहाँ पे यॉन इस चीज को लेकर और भी ज्यादा कंफ्यूज थी कि ये दोनों एक कैसे बन सकते हैं। ये सुनने में ही काफी ज्यादा अजीब था, लेकिन वैंगनन कहता है ये पॉसिबल हो सकता है और हमें कोशिश करनी होगी कि हाकिन से ना मिल पाए जब तक कि हमारा काम ना हो जाए। लेकिन हमें इसके सामने ऐसे प्रिटेंड करते रहना होगा कि हम इसे हाकिन से मिलवाएंगे और हमें इससे सारी बातें जान लेनी चाहिए कि आखिर इनका प्लान क्या है हाइक करने के लिए। वही सीन शिफ्ट होके अब वापस bam उसके साथियों पर फोकस करता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि वो टेलीपोर्ट होकर सीधे स्टेज थ्री पर आ गए हैं। यहाँ पे उन्हें टेस्ट देना होगा नेक्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए, ऐसा कि हेल ट्रेन में सभी को करना पड़ता है हर कुछ टाइम में। ये सारी इन्फॉर्मेशन उन्हें रियू ने दी थी जो कितने टाइम से हेल ट्रेन में थी रेचल उसकी टीम के साथ। और यहाँ मैम के थ्रू हमें वो सारे फ्लैशबैक भी दिखाए जाते हैं जो कि हुए थे कंडक्टर के रूम में जहां उन्हें बताया गया था कि कैसे वो शेड्यूल करके इन सबको ट्रांसपोर्ट कर देगा इनके स्टार्टिंग पॉइंट पे। और यहाँ से वो बैटल जो कि हाकिम और bam के बीच में होने वाली है वो होगी स्टेज फोर पर ठीक एक महीने बाद। ये स्टेज फोर थर्टी नाइन्थ फ्लोर पर जाने के लिए एक टेस्ट होगा और इसी जगह पे इन दोनों के बीच में फाइट होने वाली है। लेकिन उससे पहले उन्हें बाकी सारे टेस्ट को भी क्लियर करना पड़ेगा वहां तक पहुंचने के लिए। सुनकर bam उस टाइम काफी शॉक हो गया था कि उन्हें सारे टेस्ट क्लियर करने होंगे। वहीं पेड्रो ने उसे ये चीज़ एक्सप्लेन की थी कि इन लोगों को तीन तरह के टेस्ट क्लियर करने होंगे। पहला स्टेज टेस्ट जो कि हर फ्लोर पर जाने के लिए दिया जाता है हेल ट्रेन के अंदर। दूसरा मॉन्स्टर जो कि रात में आते हैं, और तीसरा वो गार्डियंस जो कि रूम के अंदर प्लेस्ड होते हैं। और क्योंकि bam और उसके दोस्त अभी पहली बार हेल ट्रेन में आए हैं तो उन्हें नेक्स्ट फ्लोर के लिए ये टेस्ट क्लियर करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके अलावा उनको आगे बढ़ते हुए रात में आने वाले सारे मॉन्स्टर से ही फाइट करनी होगी और ताकि वो और रिवॉर्ड्स पा सके और जल्दी से नेक्स्ट स्टेज पर पहुंच सके लिमिटेड टाइम के अंदर। उस फाइनल फाइट से पहले उनको उन गार्जियन से ही फाइट करनी होगी जो उस रूम के अंदर रहते हैं। और उसके बाद ही गेम स्टार्ट होगा ठीक एक महीने बाद, तो वो सारे टेस्ट क्लियर कर लेंगे और वहाँ पहुँच पाएंगे। लेकिन bam और उसकी टीम के लिए परेशानी यहीं खत्म नहीं होती। इसके साथ ही पेड्रो एक और कंडीशन रखता है कि अगर इनमें से कोई भी फेल हो जाता है या एक महीने के अंदर स्टेज फोर तक नहीं पहुंच पाता तो ये माना जाएगा कि bam ने हार मान ली है और उसके सारे साथी जो कि अभी बंदी हैं पेड्रो के पास वो सारे मारे जाएंगे। और अगर वो स्टेज फोर पर बारह बजे रात से पहले ठीक एक महीने पहुंच जाता है तो स्टार्ट होगा स्लेयर नॉमिनी सिलेक्शन गेम। और इसी के साथ वो उन दोनों गुड लक कह के उन्हें ट्रांसपोर्ट कर देता है उनके अपने अपने चैम्बर के अंदर। और अब हम प्रेजेंट में देख पाते हैं हाकिन उसकी टीम को, जहाँ पे हाकिन काफी ज्यादा गुस्से में था, जो कि कराका को काफी ज्यादा भरा बुला कह रहा था, क्योंकि उसको लगता था कि उसने उसका प्रॉमिस तोड़ दिया है जो कि उसका हाकिन के साथ था। हाकिन गुस्से में यहाँ तक कहता है कि एक बार जैसे ही उसकी सारी पावर उसे वापस मिल जाएगी वो इन लोगों को छोड़ेगा नहीं और सबसे पहले वो कराका को मारने वाला है। वो काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट था इस चीज़ से क्योंकि कराका ने इस स्टूपिड गेम को चालू किया था और उसी की वजह से उसके हाथ से सारे के सारे वो होस्टेज निकल गए और साथ में bam को भी एक महीना मिल गया प्रिपेयर करने के लिए, उससे फाइट करने के लिए। उसे लगता है कि काश वो पहले ही रिवोल्यूशन रोड पर चला जाता जो पहली बार हेल ट्रेन में आया था, लेकिन बोरो और उसके दोस्तों ने सारा काम खराब कर दिया और वो अब डैनियल की तरफ घूम कर उससे कहता है कि मेरा दूसरा हिस्सा कहाँ पर है, मेरी दूसरी सोल मैं उसे फील कर पा रहा हूँ यहीं कहीं है। यहाँ पे डैनियल अपने उस सील को छूकर उसे महसूस करने की कोशिश करता है आखिर हाकिन का दूसरा सोल कहाँ पर है, लेकिन वो कहता है कि वो इस एरिया में नहीं है। जहाँ हाकिन ने पूरी तरह से अपना मन बना लिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए उसे अपना दूसरा हिस्सा ढूंढना ही हुआ गेम शुरू होने से पहले। वही पास खड़ा हुई मैड डॉग डैनियल से कहता है कि काफी अजीब है कि सील रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा हाकिन के दूसरे हिस्से के आसपास होने के बाद भी। वही पास की रेचल कहती है कि काफी ज्यादा अजीब है क्योंकि इमली का कहना है कि अदर हाकिन यहीं आसपास है। ये सुनकर डैनियल थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है और उसका फेस भी व्हाइट पड़ जाता है। वहीं पे रेचल उसे याद दिलाती है कि क्या तुम भूल तो नहीं गए कि मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया था सिर्फ एक ही शर्त पर तुम्हारी मदद करने के लिए, अगर तुम अपनी सील को एमली पर अपलोड करने दोगे यहाँ आने से एक साल पहले। और एमली ने उस सील के डाटा को बहुत ही अच्छे से इंटरप्रेट कर लिया है और पूरी तरीके से एनालाइज कर लिया है और वो बता सकती है कि हाकिन के दूसरे सोल कहाँ पर है अगर वो किसी पास के एरिया में हो। और वो अभी कह रही है कि हाकिन का एक दूसरा हिस्सा यहीं आसपास है और मैंने अपने दो साथियों को भेज भी दिया है उसे ढूंढने के लिए।
यह सुनकर हाकिन काफी ज्यादा खुश हो जाता है और उसे कहता है कि तुम्हारा रेचल था ना, मैं जब अपनी पावर को रिगेन कर लूंगा तो तुम्हें एक बहुत ही अच्छी पोजीशन देने वाला हूँ। वही डैनियल चीज को देखकर मनी मन का भी गुस्सा हो गया था कि रेचल कैसे उसके काम में टांग अड़ा रही है और उसके से काम और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। और हम ये भी जान पाते हैं डैनियल के अंदर अभी भी ये डर था कि अगर हाकिन अपने दूसरे सोल से मिल जाता है तो एक ऐसा मॉन्स्टर क्रिएट हो जाएगा जिसको वो कंट्रोल नहीं कर पाएगा, जैसा कि हाकिन को भी कर पा रहा है अपनी सारी चीजों को पूरा करने के लिए। और इसीलिए जितना ज्यादा डिले पॉसिबल हो सकता है वो ही करना चाहता है ताकि हाकिन को अपनी दूसरी सोल काफी ज्यादा लेट से मिले। वही दूसरी तरफ काफी टाइम बाद हम रैक को देख पाते हैं जो कि हेल ट्रेन में किसी दूसरे हिस्से पे था और उसके सामने खड़े होते हैं रेचल की टीम की यही दो लोग जिसको उसने भेजा था हाकिन की दूसरी सोल को ढूंढने के लिए। और रैक इनको देख के देख कहता है कि आखिर ये दोनों टर्टल है कौन और यहाँ क्या करते हैं। इन दोनों को सावधान होता हुआ देख रैक समझ जाता है कि इनके साइड तो बिल्कुल नहीं है और इसी के साथ फाटसो और उसकी फ्रेंड भी लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं और वहीं से एंजल उसका साथी भी लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, ये कहते हुए कि हमें भी ऐसा ही लगता है क्रोकोडाइल। लेकिन रैक सुने काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और अपने भाले को उनकी तरफ आय कर देता है, ये कहते हुए कि मैं क्रोकोडाइल नहीं हूँ, मेरा नाम है रैक रैथरीजर। और इसी के साथ एक भयंकर फाइट शुरू हो जाती है रैक और इन दोनों के बीच में, जहाँ पे ये वेव कंट्रोल का यूज करके रैक पे बहुत ही अच्छा अटैक करता है और उसके साथ ही रैक इससे पहले उसे डॉज कर पाता वो अपना सेकंड अटैक भी उसकी तरफ कर देता है, ये कहते हुए कि लो इससे बचो। लेकिन अपना रैक भी कुछ कम नहीं था, वो उस अटैक को बहुत ही आराम से डॉज कर देता है और अपने भाले से उस पर अटैक करते हुए कहता है किस तरह की छोटी ट्रिक्स बच्चों के लिए होती है टर्टल। वहीं पीछे खड़ी एंजल फाटसो को कहती है कि सिर्फ खड़े होकर देखने मजा नहीं आने वाला, तो क्यों ना हम भी खेलना शुरू करें। वहीं फाटसो अभी कैंडी खाते हुए उसे कहती है कि तुम इस चीज को अच्छे से रिग्रेट करने वाली हो जब ये सभी चीजें खत्म हो जाएंगी। दूर से आते हुए योन और वैंगनान भी इस शोर को सुन पाते हैं और आपस में डिस्कस करते हैं क्या मिस्टर बाम हो सकता है, लेकिन वैंगनान कहता है नहीं, हमको श्योरिटी से नहीं कह सकते। वहीं वो व्हाइट हेयर बॉय कहता है ये मेरा अनदर मी हो सकता है, हमें जाकर चेक करना चाहिए। और हम देखते हैं कि सामने रैक, फाटसो और एंजल आपस में लड़ाई कर रहे होते हैं बहुत ही खतरनाक तरीके से, जहाँ उन्हें पीछे से टोकता है वही व्हाइट हेयर बॉय, क्या तुम लोग यहाँ पर कर क्या रहे हो, देखने में काफी ज्यादा स्टूपिड लगता है जब कोई इतनी डेंजरस जगह पे इतना शोर मचाए सिर्फ लड़ाई करने के लिए। वहीं दूसरी तरफ हाकिन और उसकी टीम को भी देख पाते हैं जो कि एक दूसरे रूम में आ गए थे, जहाँ पर एक ठीक वैसी चेयर थी जैसे कि हाकिन के रूम में थी, लेकिन वो चेयर एम्प्टी होती है, जिसे देखकर हाकिन काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है और शॉक भी हो जाता है कि आखिर ये बंदा गया कहाँ। और यहाँ पर उनके टीममेट्स जो कि यहाँ पर पहले पहुंचे थे वो उसे बताते हैं कि जब हम यहाँ पर आए तभी पहले से ही खाली थी, शायद हम थोड़ा सा लेट हो गए। इसे सुनकर हाकिन, डैनियल और रेचल भी सोच में पड़ जाते हैं कि आखिर ये बंदा गया कहाँ। लेकिन तभी हाकिन को एक बहुत ही अलग तरह की फीलिंग होती है और वो सेंस कर पाता है कि उसका दूसरा हिस्सा यहीं आसपास में है कहीं पर, जिसे वो अपनी कॉपी कहकर बुलाता है। और काफ़ी टाइम बाद हम वापस कून और bam को देख पाते हैं जो कि एक दूसरे चैम्बर में थे, जहाँ पे एक बहुत ही वियर्ड से दिखने वाला एक आदमी एक भाला लेकर बैठा हुआ था। कून बाकियों से पूछता है तो क्या इसी एनिमी को हमें हराकर नेक्स्ट स्टेज को क्लियर करना है, लेकिन वहीं पास खड़ा साची फेकर उन्हें कहता है कि इसे योकिम के नाम से जानते हैं और इसे डील करना थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है पहली बार, तो इसे तुम हम पे छोड़ दो। और साथ ही वो इन्हें एडवाइस करता है कि उन्हें थोड़ा सा रेस्ट करना चाहिए, क्योंकि उसके बाद जैसे ही वो स्टेज को क्लियर कर लेंगे वो उनसे काफ़ी सारी चीज़ें जानना चाहते हैं। लेकिन र्यून ऐसा करने से साफ मना कर देती है और उन्हें कहती है कि तुम अपनी जगह पर बने रहो, वियोल अकेले इसे हरा के दिखाएगा। लेकिन साची फेकर इस चीज़ से एग्री नहीं कर रहा होता, तो र्यून अपना रीज़न देती है कि सिर्फ एक महीने में ही तो लास्ट गेम होने वाली है और तब उसे हाकिन से फाइट करना होगा, जिसके लिए वियोल को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा। और इस लेट नॉमिनी की सिलेक्शन गेम के अंदर हाकिन और bam की फाइट के बीच में और कोई भी नहीं आ सकता और सिर्फ एक महीने बहुत ही कम है प्रिपरेशन करने के लिए उस लेवल तक पहुंचने के लिए। तो इसीलिए सारी डेंजरस चीज़ों को अवॉइड करने की जगह bam को उन्हें फेस करना होगा ताकि वो जल्दी से जल्दी ग्रो कर सके। वहीं बोरो जो पास खड़ा ये सारी चीज़ें काफ़ी देर से सुन रहा था और कहता है कि काफ़ी ज़्यादा रिडिकुलस चीज़ है, हमें हाकिन को मिलकर हारना चाहिए क्योंकि कोई भी एक महीने के अंदर इतना पावरफुल नहीं हो सकता कि वो हाकिन के लेवल को मैच कर दे। लेकिन रून कहती है कि हमारा सपोर्ट किसी भी चीज़ के लिए काम नहीं आ सकता जब उनके बीच में ये फाइट होगी इस तरह की गेम में, और सारी चीज़ें सिर्फ वियोल की स्ट्रेंथ के ऊपर ही मैटर करेंगी अगर इन दोनों के बीच में फाइट होती है। और हम सबकी जान भी इसी चीज़ पे डिपेंड करती है कि वियोल कितना पावरफुल हो जाता है हाकिन से फाइट करने के लिए। और इसीलिए सबको ये सजेस्ट करती है कि आने वाले एक महीने तक जितनी भी लड़ाइयाँ होंगी हेल ट्रेन के अंदर उसे वियोल अकेले लड़ेगा ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर सके और पावरफुल बन सके। लेकिन कून इस चीज़ को सुनकर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और उसे कहता है कि ये बिल्कुल ही नॉनसेंस है, क्योंकि bam अभी तक अपनी नॉर्मल कंडीशन में भी नहीं आ पाया है और वो एक महीने तक कैसे बहुत ही सारे खतरनाक चीज़ों से फाइट कर सकता है लगातार। लेकिन रून कून की बात को साफ काट देती है कहते हुए कि हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है इन सब चीज़ों के बारे में सोचने के लिए। और वो bam की तरफ देखते हुए कहती है कि ये सब इसीलिए हुआ क्योंकि वो रेचल के पीछे गया। और वो bam से कहती है क्या मैं गलत कह रही हूँ, तुमने अपने लिए अपने दोस्तों की जान को खतरे में डाल दिया सिर्फ इसलिए ताकि तुम रेचल तक पहुंच सको। तो इस लालच की वजह से फक को दोबारा एक चांस मिल गया तुम्हें अपने शिकंजे में कसने के लिए, जहां से तुम काफी ज्यादा मुश्किल से निकले थे पिछली बार भी काफी ज्यादा खतरनाक चीजें करने के बाद। रून bam को यहाँ तक कहती है कि तुम्हें जरूर लगता हो अपने मन में कि तुम्हारा ऑब्जेक्टिव काफी डिफरेंट है टावर में ऊपर जाना बाकी लोगों से, लेकिन रियलिटी में तुम ऐसी स्टूपिड चीज़ों को चेस कर रहे हो जिसकी वजह से तुम अपने आसपास के लोगों के बारे में सोचना छोड़ चुके हो। और अब वो टाइम आ चुका है जब तुम अपने आसपास के लोग की रियल केयर करना शुरू करो, क्योंकि एक महीने में तुम्हारी फाइट होने वाली हाकिम से चाहे कुछ भी हो जाए। और अगर तुम थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करते हो अपने आसपास के लोगों के लिए तो तुम्हें ये चीज़ समझ में आ गई होगी। वहीं हम सामने सब योकिम को भी इनकी तरफ आगे बढ़ते हुए देख पाते हैं। साची इनके बारे में बोरो से पूछता है, जहाँ बोरो से बताता है कि इनमें से एक फॉर्मर स्लेयर नॉमिनी है और दूसरी लड़की एक गाइड है, और ये लोग रेचल का पीछा कर रहे हैं जो कि हाकिम की मदद करने में लगी है।
और बोरो उसके दोस्त ट्रेन सिटी में इनसे मिले थे और कुछ सिचुएशन ऐसी बनी कि इन्होंने इनको अपना एलाई बना लिया। जहाँ साची स्लेयर नॉमिनी सुनते ही समझ जाता है कि कोई ऑर्डिनरी किड नहीं है, लेकिन उसके मन में साफ डाउट था क्या इतना पावरफुल हो सकता है कि सिर्फ एक महीने में ये हाकिन को हराने लायक स्ट्रांग बन सके। वहीं bam की आंखों में एक दृढ़ता देख पाते हैं, जिससे इस चीज़ की क्लैरिटी मिल गई थी कि उसके लालच की वजह से उसके आसपास के लोग की जान खतरे में पड़ गई, क्योंकि वो बार बार रेचल के पीछे जाने की जिद कर रखा था। उसके मन में बार बार यही चीज़ गूंज रही थी कि उसके लालच की वजह से उसके आसपास के लोग काफ़ी ज़्यादा खतरे में पड़ चुके हैं और रेचल भी ऐसा ही करती थी और इसीलिए वो रेचल से कुछ डिफरेंट नहीं है, वो बिल्कुल उसी के जैसा है। और यहीं पे चैप्टर खत्म हो जाता है। bam की इसी सेल्फ रियलाइजेशन पॉइंट पर हम इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। चाहे इतने टाइम बाद bam को रियलाइज़ हुआ कि कैसे उसके दोस्त जो कि इसके आसपास थे उसकी केयर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक रेचल से, जिसने उसे दो बार धोखा दिया है और धक्का दिया है जान से मारने के लिए। आने वाली वीडियोस में हम जान पाए क्या bam एक मंथ के अंदर इतना स्ट्रांग हो पाया कि वो हाकिन को बीट कर सके। वहीं हाकिन की दूसरी पर्सनैलिटीज जो कि वैगनन और जॉन के साथ है या और भी जो कि ट्रेन के अंदर छुपी हुई है, आखिर उनका मेन मोटिव क्या है और अगर हाकिन से मिल जाए तो होगा क्या। तो ये सब चीज़ जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको कौन सी वीडियो चाहिए।